हेलो स्टुडेंट्स मैं लोकिंदर राजावत सिरीजावाई इंस्टिट्यूट के यूटूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ डियर स्टुडेंट्स आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइथ पॉलिनोमियर का लेक्चर नमबर सेवन जिसके अंदर हम देखने वाले हैं रिमेंड़ थ्योरम अथार्थ सेसफल प्रम है तो हम इसके बारे में क्या-क्या जानने वाले हैं आज इसका एक ओवर्विव मैंने पहले लिख दिया है पहले हम उसको देख लेते हैं तो सबसे पहले तो हम यह देखेंगे कि रिमेंड़ सब्सक्राइब तो यहीं नीचे इसका अबने बता भी दिया है कि यूज करना सीखेंगे इसका यूज बेसिकली क्या होता है जैसे कि हमने पहले भी पड़ा है इससे पहले वाले लेक्शन में डिवीजन इलकॉरीत्म पड़ा था वहामने क्या किया था एक पोलिणोमिल को तो दू से Πोलिगोमायल से डिवाइड करना सिखा था उसके अंदर क्या होता था जिस के मांनलो एक P X i by इसको हम G X से डिवाइड कर रहे में तो कुछ क्यों सेंट आता था यो कुछ रिमेंडर आता था तो हमारे पास रिमेंडर करने का एक तरीका यह था कि हम क्या करें प्रोपर डिवीजन करें लास्ट में जो बच जाए वो क्या है हमारा रिमेंडर है लेकिन कभी-कभी क्या होता है कुछ special cases ऐसे होते हैं जिनका हम direct क्या कर सकते हैं proper division करें बिना भी remainder अथा उनका सेस्फल ग्याद कर सकते हैं वो special cases ही हम यहाँ पढ़ने वाले हैं तो इनका huge क्या होता है to find remainder यानि कि सेस्फल ग्याद करने के लिए इसका huge किया जाता है फिर हम इसके उपर NTSC level के कुछ अच्छे-च्छे questions भी करके देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम इसका statement देख लेते हैं कि remainder theorem होती क्या है फिर इसका proof देखेंगे फिर questions करेंगे तो देखो कि यहाँ क्या बोला है कि PX एक कोई polynomial है कि असा भी polynomial हो सकता है उसकी degree क्या है एक या एक से ज्यादा उसकी degree का कोई polynomial PX है उसने क्या बोला है कि A कोई भी एक real number हो सकता है 1,2,3,-5,-6,1,2 ऐसा कोई भी एक real number है A और PX है क्या है polynomial अगर हम इस वाले polynomial को जहान से देखना किस से divide करें X-A से यह वाला A यहाँ लिखना है अगर X-A से divide किया जाए तो जो remainder आता है R वो किसके बराबर होता है इस polynomial के अंदर क्या कर दो X की जगे पे एक value पूट कर दो और value पूट करने के बाद में जो polynomial की value आएगी यानि कि polynomial का मान आएगा बहुपत का जो मान आएगा उसके बराबर आता है अब मैं एक बार वापस बता देता हूँ फिर इसका proof देखते हैं तो आप ज़्यादा अच्छे से समझ पाऊगे और questions करेंगे तो और अच्छे से आपके concept clear हो जाएंगे और पूरा clarify हो जाएगा तो देखो एक PX polynomial है कुछ भी हो सकता लेकिन degree क्या है 0 सोरी एक से ज्यादा होनी ची एक या एक से ज्यादा degree का होना ची और एक कोई भी एक number है जैसे कि 1,2,3,4,5 में एक example भी साथ के बता देता हूँ देखो कि जैसे मानलो कि PX एक polynomial में लिख दिया X उसका प्लस 2X प्लस 1 है और मेरे पास एक number है 3 अगर हम इस polynomial को किस से X-3 से क्या करें डिवाइड करें तो एक तो तरीका है कि हम इसको proper डिवाइड करके देख ले और last में जो बचेगा वो हमारा क्या हो जाएगा remainder हो जाएगा लेकिन अगर हमारे पास इस type की कोई condition बनती है ऐसे situation है तो हम क्या कर सकते हैं direct इसका remainder पता कर सकते हैं वो कितना होगा R बराबर कितना आएगा इस polynomial में X की जगे पर कौनसी value पुट कर दूँ यह A वाली value पुट कर दूँ तो हमारे को remainder मिल जाएगा हम इस तरीके से भी करके देख लेते हैं और इससे भी answer निकाल के देख लेते हैं देखते हैं दोनों का answer सेम आता है या नहीं आता है तो देखो तो polynomial क्या था X square plus 2X plus 1 यहां सब जगे 3 लिखना है तो 3 square plus 2 multiply 3 plus 1 3 का square हो गया 9 plus 6 plus 1 तो इसका answer कितना आया remainder 16 आया हम इसको proper divide करके भी देख लेते हैं जिससे clarify हो जाएगा कि भाई हमारा answer यह सही है और proof देखेंगे फिर अगली slide पे हम तो देखो सबसे पहले क्या करेंगे इसके highest degree वाले term को highest power वाले term को किस से divide करेंगे इसके highest power वाले term से x square divide by x से करेंगे तो x x cut गया एक x बच गया वो कहां करेंगे note क्योसेंट में note कर लिया अब इस x को क्या करेंगे इन दोनों से divide करेंगे तो x को x से divide करेंगे तो x square आएगा और x को minus 3x से divide करेंगे तो minus का 3x आएगा उसके बाद में क्या करेंगे इसमें से इसको subtract करेंगे यह minus हो गया और यह प्लस हो गया यह तो हो गया 0 यह 2x plus 3x कितना हो गया 5x और plus 1 अब इसके बाद में मैं यहां कर देता हूँ इसको solve max step में यहां हमारे x minus 3 है इससे हम divide कर रहे है तो 5x है तो 5x को x से divide करेंगे x x कट गया कितना बचा 5 बचा तो जो 5 आएगा उसको हम कहां नोट कर सकते हैं यहां नोट कर देते हैं x plus 5 अब इस 5 से क्या करेंगे इन दोनों को multiply करेंगे तो हमारे पास पहले already कितना था 5x plus 1 इसको इससे multiply करेंगे तो 5x आएगा इसको इससे multiply करेंगे तो 15 आएगा अब इसमें से इसको subtract करेंगे minus का हो गया यह plus का हो गया देखो यह 0 हो गया और यह कितना हो गया plus का 16 अब यहीं stop कर देंगे क्योंकि इसकी जो power है वो 0 है और इसकी power 1 है जैसे इसकी power क्या हो इस वाले की power remainder वाले की power क्या हो जाए इसकी power से कम हो जाए तो उसी case में हम क्या कर देंगे कर देंगे तो देखो क्या हमारा remainder वही आया जो हमने direct method से निकाला था तो remainder theorem का अगर आप लोगों को यह method नहीं आता है तो इससे पहले वाला lecture number 6 जरू देखना क्योंकि उसी lecture में मैंने क्या किया है डिवाइड करने वाले polynomial को polynomial से डिवाइड करने वाले questions भी बहुत अच्छे अच्छे करवाया है और पूरे concept को भी detail में समझाया है तो अगर आप लोगों ने पहले यह वाला अगर यह आप lecture number 7 देख रहे हो तो इससे पहले lecture number 6 जरू देखिए तो इसको एक बार note कर लीजिए इसके बाद में इसका proof देखते हैं फिर इसके उपर questions कैसे पूछे जाते हैं वो हम आगे देखते हैं तो इसको note कर लीजिए अब हम remainder theorem का proof देखते हैं देखो क्या है अभी हमने क्या पड़ा कि PX1 एक या एक से ज्यादा डिगरी का polynomial है इसको हमने क्या किया एक कोई real number था उसके इसके साब से फिर हमने X-A से divide किया या ऑाईर करने पर कुछ remainder आया कुछ questions आया और इसके बारे मैं हम्में क्या पता है δिवाइड करते वक्तमय पता है कि जो डिविडेंड होता है यानि भाजी होता है वो क्या होता है diviser और quescent के multiply plus remainder यानि कि successful के बराबर होता है यानि कि भाज्य किसके बराबर होता है भाज्य गुणा भागपल plus successful के बराबर होता है ये भी मैंने last lecture में cover किया है आप वो जरू देख लीजिए तो देखो dividend क्या है किसको हम divide कर रहे है px के अंदर हम divide कर रहे है किस से divide कर रहे है x minus a से divide कर रहे है क्योंकि a हमारा क्या था कोई any real number था यानि कि कोई भी एक वास्त्विक संख्या थी तो यहां क्या है जिस से divide किया diviser क्या है भाज्य कितना x minus a मालनों कि कुछ answer आएगा qx से plus कुछ remainder बचेगा r बचेगा अब हमें क्या proof करना है कि जो remainder होता है वो हमेशा किस के बराबर होता है p, a के बराबर होता है यानि कि polynomial की value निकाल दो x बराबर a के उपर तो वो ही value जो आईगी polynomial की वो ही हमारा क्या होगा remainder होगा तो देखो हमने क्या किया इस वाली एक तरीके से equation बन गई है इसके अंदर x वराबर a पूट करेंगे तो क्या होगा देखो यहाँ PA हो गया यहाँ A-A हो गया और यहाँ क्या हो गया QA हो गया प्लस कुछ remainder बचेगा जिसकी जगए पर मैं R लिखके चल रहाँ तो ध्यान से देखो A-A कितना हो गया 0 हो गया तो यहाँ 0 लिख दिया QA प्लस R 0 को QA से मल्टिप्लाइ करोगे तो 0 हो जाएगा लास्ट में केवल कितना बचा R तो देखो क्या PA की वेलू R के बराबर आगई यही तो हमें प्रूफ करना था तो देखो हमने यह चीज क्या कर करते हैं इसके अलग-अलग different cases पढ़ लेते हैं कि अगर X-1 की जगे कुछ और हो उससे भी डिवाइड कर सकते हैं क्या हो तब remainder कितना आएगा तो यह वार नोट कर लीजिए फिर हम इसके special cases पढ़के फिर questions करते हैं अब हम देखते हैं इसके special cases क्या है तो सबसे पहले हमने जो पहला case पढ़ा था हो क्या था कि अगर हमारा जो डिवाइजर है अथार जो भाजय के जिससे हम डिवाइड करने वह X-A है तो जो polynomial का remainder आता था डिवाइड करने के बाद में बतलब प्रोसेजर पूरे प्रोसेजर के बाद में जो remainder बचता था हो क्या होता था पी ए तो हम ऐसे समझ सकते हैं देखो X-A को 0 के बराबर पुट किया और X की value कितनी रखनी पड़ीगी हमारे को ए रखते ही हमारे को क्या मिल जाएगा remainder रथा सेस्फल मिल जाएगा उसी तरीके से अगर X-A से अगर हम divide करें polynomial को तो इसको ऐसा समझ सकते हैं देखो X-A समझ सकते हैं तो हम क्या करेंगे remainder निकालने के लिए क्या करेंगे देखो यह minus plus हो गया यह यही है X की जगे पर क्या put कर देंगे minus A put कर देंगे तो हमारे को क्या मिल जाएगा polynomial का मतलब divide करने के बाद में remainder मिल जाएगा यानि सेस्फल मिल जाएगा तो हम इसको direct ऐसे भी put कर सकते हैं कि जिससे भी divide कर देखो यह सारे के सारे क्या है linear polynomial से अधार्थ रेखिक भहुपद है क्यूं हमने यह लिया देखो अगर आप लोगों को ध्यान हो तो जिसको हम divide करते थे जो PX था हमारा इसकी जो degree है वो क्या होनी चाहिए थी एक या एक से ज़ादा इसकी घात एक या एक से ज़ादा होनी चाहिए थी तो डिवाइड हम तभी कर सकते हैं जब जिसको जिससे डिवाइड कर रहे हैं उसकी degree क्या हो या तो एक हो या उससे कम हो तो देखो यहां क्या है यह सारे के सारे linear polynomial तो linear polynomial के different cases हो सकते हैं आप उपर हमारे को polynomial की value निकालनी है वही हमारा क्या होगा remainder होगा अगर x की value क्या हो x plus मतलब जिससे divide कर रहे हो x plus a हो तो हम क्या करेंगे x plus a को 0 के बरापर put करेंगे a इदर plus में उदर जाके minus का हो गया यही एक्स परापर minus a के उपर जो भी value निकल क्या हीगी polynomial की बहुपत की वही क्या होगा हमारा remainder था successful होगा उसी तरीके से ऐसा भी हो सकता है linear polynomial a x plus b इस वाले case में भी क्या करेंगे हमारे को अगर remainder निकालना है तो क्या करो a x plus b को 0 के बरापर put करो तो x क्या आगा देको b minus का हो गया और a इदर आके divide के हो गया तो x बरापर क्या हो गया minus b upon a यही क्या होगी हमारे polynomial का remainder होगा इसके उपर value find कर लो polynomial की अभी questions करेंगे तो और अच्छे से आपका clarify हो जाएगा देखो ऐसे ही देखो a x minus b type का दिया हुआ हो कोई भी polynomial जिससे हम divide कर रहे है तो इस वाल minus b को उदर लेके जाएंगे तो plus का भी हो जाएगा और a इदर जाके divide में हो जाएगा तो x बराबर b by a के उपर जो value आएगी polynomial की बहुपत का जो मान आएगा वही हमारा remainder होगा उसी तरीके से minus a x plus b के देखे b को देखे तो minus b को उदर लेके जाएंगे तो minus का भी हो जाएग और divide में आगया minus का a minus से minus cut हो गया तो क्या आगया b by a यहनी की polynomial की b by a के उपर value निकाल दो वही हमारे क्या होगा बहुपत का जो divide करने के बाद में क्या आएगा remainder अताथ से इसफ़ल निकल क्या आएगा उसी तरीके से एक और special case है कि minus a x minus b type का कोई polynomial दिया हो तो इसका हमें remainder find करने के लिए क्या करेंगे इसको 0 के बराबर put करो तो minus b उदर जाके plus का भी हो गया minus का a इतर multiply में इतरा के divide में हो गया तो उपर नीचे कहीं भी minus हो तो दोनों का common minus हो तो मैंने उपर minus लगा दिया है minus b by a तो इस polynomial की हम क्या करेंगे minus b by a के उपर value find करेंगे वही हमारा क्य जो भी हमने जो पड़ा है उसके उपर questions करके देखते हैं उसको apply करके देखते हैं जो भी concept हमने सीखा है उसको देखो तो हमें क्या है यह चाई पाच questions मैंने लिखें पाचों को solve करतें तो हमारा पूरा concept क्या हो जाएगा clear हो जाएगा तो देखो Px क्या है polynomial दियावा है और Gx एक polynomial है जिससे हमें क्या करना है इसको divide करना है Px को और remainder बताना है तो दियान से देखो अभी हमने यही पड़ा था कि X-A type का कोई polynomial है उससे अगर divide करे या इस type का कोई polynomial हो या इस type का कोई polynomial हो या फिर इस type का कोई polynomial हो या फिर इन दोनों में से किसी एक type का polynomial हो तो उनसे अ कर लो X minus 1 को 0 के बराबर पुट कर लो यहां से X की क्या value आई 1 आई तो इस वाले polynomial की क्या कर लो X बराबर 1 के ऊपर value find कर लो वही हमारा क्या होगा remainder होगा तो R कैसे find करेंगे P1 होगा वही क्या होगा R होगा तो हम देखो value put करते हैं 1 power 4 minus 3 multiply 1 square plus 2 multiply 1 plus 1 तो तो देखो 1 का कितनी भी पावर हो, 1 ही आता है, 1 की कितनी भी पावर हो, 1 होगा, 1 multiply 3 कितना हो गया, 3 हो गया, plus 2, plus 1, तो देखो 1, 2, और ये 4, टोटल मिला के कितना हो गया, 4, 4 में से 3 गया तो 1, यानि इसका जो remainder आएगा, वो कितना आएगा, r बराबर 1 आएगा, हमने क्या कि किया, इसको 0 के बराबर पुट किया, और यहां से X की जो value आई है, उसी के उपर polynomial की, इस polynomial की value निकाल दी, और ये जो polynomial की value आईगी, वही क्या होगा, हमारा remainder होगा, देखो, इससे कितना आसान हो गया, वह नाम प्रोपर तरीके से divide करके भी क्या कर सकते थे, यह find कर सकते थे लेकिन देखो, यहां A की step में हमारा क्या हो गया, अंसर आगया, उसी तरीके से अगले वाले question को solve करते हैं, तो देखो, क्या बोला है, X minus A, इसके उपर क्या करना है, polynomial की value find करना है, मतलब इससे divide करने पे, polynomial का remainder find करना है हमारे को, तो सबसे पहले क्या करेंगा, X minus A को 0 के बर पूट करो, यहां से हमें क्या मिलेगा, X बराबर माइनस A उदर जाके क्या हो गया, प्लस का A हो गया, तो इस X बराबर A के उपर जो इस polynomial की value आईगी, PX की, वही हमारा क्या होने वाला है, remainder होने वाला है, तो जो R आएगा, remainder आएगा, वो कितना आएगा, P A, तो हम क्या कर हो गया, और A, और A, इसक्वार यह भी A, क्यूब हो गया, और यह 6A हो गया, यह माइनस A हो गया, तो देखो, यह तो 0 हो गया, और 6A में से A गया, तो कितना बचा, 5A, तो हम बोल सकते हैं, पोलिनोमिल के जो remainder आएगा, डिवाइड करने के बाद में, वो कितना आएगा, मत क्या करेंगे, X plus 2 को सबसे पहले 0 के बराबर पुट करो, तो यहां से क्या निकल के आएगा, X बराबर प्लस का 2 दर जाएके, किसका हो जाएगा, माइनस का 2 हो जाएगा, यहनि कि हमें क्या करना है, इस पोलिनोमिल की, X बराबर माइनस 2 पे वेलू निकालनी है, वह यह हमा 2 पावर 4 नहीं होगा, I think 3 है यहां देखो, 3 कर लेना यहां, तो माइनस 2 पावर 3 प्लस 2 मल्टिप्लाई माइनस 2 स्क्वायर माइनस 2 प्लस 2, इसके उपर हमें वेलू निकालनी है, तो यह जो हमारा वेलू आई कि वह हमारा रिमेंडर होगा, तो यहां मैं लिक भी देता एक र बराबर क्या होगा, यह होगा, तो देखो, वेलू साफ्राइन करते हैं, माइनस 2 की पावर कितनी है, even है, मतलब की sum है, तो जब माइनस माइनस और ऐसे आपस में सब को मल्टिप्लाई करोगे, तो लास्ट में क्या बन जागा, प्लस बन जागा, तो देखो, माइनस क माइनस से मल्टिप्लाई किया, माइनस के नंबर को प्लस हो गया, फिर माइनस हो गया, और फिर वापस कितना हो गया, प्लस हो गया, तो यहाँ इसके आंसर कितना आएगा, 2 मल्टिप्लाई, 2 को चार बार मल्टिप्लाई करो, 2 तू जा 4, 4 तू जा 8, और 8 तू जा 16, यानि 8 आ गया फिर यहां देखो minus 2 का square है minus minus plus हो गया 2 का square 4 हो गया 4 को 2 से गुणा करेंगे तो 8 हो गया और यह minus हो गया यहां कितना है minus minus plus का 2 और plus 2 तो इन सब को हमें क्या करना है 8 करना है तो देखो यह कितना हो गया 32 यह 48 plus 8 और 2 10 plus 2 12 हो गया तो देखो तो हमारे इस polynomial का जो remainder आएगा वो कितना आएगा R बराबर 92 डिवाइड करने पर इस वाले polynomial को इस वाले polynomial से डिवाइड करने पर हमारा जो remainder मिलेगा वो कितना होगा 92 होगा यह method बहुत ही आसान है बस हमें यह समझ में आना चाहिए कि हमें किसके उपर value find करनी है तो इसको 0 के बराबर put करोगे एक्स की जो भी value आएगी उसके उपर value find कर लो यानि उसके उपर मान गयाद कर लो बहुपद का वह ही हमारा क्या होगा remainder अथाथ successful होगा उसी तरीके से next वाले question को solve करते हैं तो देखो यहाँ x बराबर क्या आएगा 1 by 2 आएगा अगर 0 के बराबर put करोगे तो इसको क्योंकि minus का 1 by 2 उतर जाए कि plus का 1 by 2 हो जाएगा अब क्या करना है x बराबर 1 by 2 के उपर हमें इस polynomial की value find करनी है यानि इस बहुपद कमान गयाद करना है तो देखो find करते हैं तो remainder बराबर क्या आएगा P 1 by 2 होगा तो देखो value find करते हैं 4 multiply 1 by 2 power 3 minus 12 multiply 1 by 2 power 2 हो गया यानि square हो गया इसका plus 14 multiply 1 by 2 और last में minus का 3 है तो देखो यह कितना होगा 4 multiply 1 by 2 का cube करोगे तो 1 by 8 हो गया 1 का cube 1 होता है और 2 का power 3 कवर होगे तो कितना हो गया 2 तू जा 4, 4 तू जा 8 हो गया minus 12 multiply यह 1 by 4 हो गया plus देखो यह यहां से 7 time divide हो गया 7 हो गया plus ओर sorry last में minus का 3 हो गया तो देखो यह 1, यह 2 time divide हो गया यह यहां 3 time divide हो गया तो यहां कितना हो देखो last में 1 by 2 बच गया है यह minus का 3 है और यहां minus का 3 है minus का 6 हो गया और plus का 7 करोगे तो plus का 1 हो जाएगा और 1 by 2 के अंदर जब हम क्या करेंगे 1 plus करेंगे तो यानि कि आदे में एक जोड़ेंगे तो कितना आएगा डेड़ आएगा यानि कि 3 by 2 हमारा answer हो गया तो इसका remainder कितना मिलेगा 3 by 2 मिलेगा तो इसको भी note कर लीजिए इसके साथ में हम अगले वाले polynomial को भी solve करते हैं तो मैं इस question को इधर solve कर देता हूँ देखो हमें क्या करना है 3x minus 1 से इसको divide करना है इस polynomial को और remainder बताना है उसी तरीके से 1 minus 3x से भी divide करके देखना देखते हैं क्या आता है तो सबसे पहले तो क्या करो 3x minus 1 को 0 के बराबर put कर लो उसी तरीके से मैं साथ में इसको भी कर लेता हूँ 1 minus 3x को भी किसके बराबर put कर लेता हूँ 0 के बराबर तो देखो यहां से minus उदर जाके plus का हो गया और 3 इदर आके divide को हो गया एड़ी x बराबर 1 by 3 पर value find करनी है अगर इसके साथ से देखे तो देखो 1 उदर जाके minus का हो गया यह minus का 3x इदर बच गया और minus से minus कट गया x की value निकालोगे तो यह भी कितने पर 1 by 3 की ओपर हमार value find करनी है तो 1 by 3 पर value find करते है और जो भी value निकल के आईगी वो हमारे polynomial का remainder हो जाएगा तो देखो remainder निकालने के लिए क्या करेंगे P 1 by 3 find करेंगे तो वो कैसे put करें तो देखो यहां कितना होगा x की power 3 है यानि 1 by 3 की power कितनी होगी 3 minus 6 multiply 1 by 3 का square हो गया और यहां कितना है plus 2 multiply 1 by 3 और minus का 4 है तो सबसे पहले इनको simplify कर लेते हैं क्या आता है देखो यह देखो तो 1 by 3 का cube करोगे तो 1 upon 27 होगया 3 को 3 बार multiply करोगे तो 27 आएगा minus 3 का square करोगे 9 आएगा इधर कितना 6 6 upon 9 करोगे तो मैं यहां solve कर देता हूँ देखो 3 से 2 time कट रहा है और यह 3 time divide हो रहा है तो यह कितना आएगा 2 by 3 आएगा और यह भी कितना हो गया 2 by 3 हो गया और यह minus का 4 हो गया तो देखो यह तो divide हो गया 0 हो गया मतलब minus हो गया 0 हो गया केवल कितना बचा 1 upon 27 minus 4 तो जब इसको आगे further solve करेंगे तो कितना आएगा देखते हैं 27 LCM आगया और मैं दूसरा वो ले लेता हूँ मार कर देखो इसका इसमें divide करेंगे 1 time 1 को 1 से multiply किया 1 आया और इसका इसमें divide करेंगे 27 time आएगा 27 को 4 से multiply करेंगे तो कितना आएगा minus का 108 आएगा जब इसमें से इसको subtract करेंगे तो कितना आएगा 107 divided by 27 तो इस वाले case के अंदर जो remainder आने वाला है वो कितना आएगा minus 107 divided by 27 तो ये हमने क्या कर लिए 5 questions को practice करके देख लिया तो next slide पे हम क्या करते हैं कुछ questions और solve करते हैं फिर अच्छे वाले question solve करते हैं तो ये भी note कर लिजिए इसके उपर एक question और करके देखते हैं जिससे कि हमारा ये वाला topic और अच्छे से clear हो जाएका तो देखो क्या बोला है find the remainder when xq plus 2x square plus 3x plus 1 is divided by all of them यानि कि इन पाच्छों से अगर इस वाले polynomial को विभाजित किया जाए divide किया जाए तो remainder क्या आएगा वो हमें बताना है तो देखो सबसे पहले x plus y से अगर divide किया जाए तो कितना आएगा तो सबसे पहले क्या करेंगे x plus y को अगर 0 के बराबर put करें तो यासे x की value कितनी मलेगी minus pi मिलेगी तो इस वाले polynomial से यानि कि x plus y से अगर इसको divide किया जाए तो मालनों कि यह कितना है px है तो हमारे को जो remainder मिलने वाला है वो कितना मिलेगा x बराबर minus pi के उपर इस polynomial की जो भी value निकल के आएगी वही value के है अमारा remainder है तो क्या करोगे देखो minus pi cube plus इसको थोड़ा से उपर लिख देता हूँ मैं देखो p minus pi बराबर क्या होगा minus pi cube plus 2 multiply minus pi square plus 3 multiply minus pi plus 1 हो जाएगा तो यह कितना होगा देखो minus pi की power 3 है तो 3 odd है तो जब minus करोगे plus होगा और plus minus करोगे वो minus हो जाएगा तो minus और pi की power 3 हो जाएगा plus यह minus minus करोगे तो plus हो जाएगा pi की power 2 है तो pi square हो गया 2 multiply pi square हो गया यहाँ देखो plus और minus minus हो गया 3 को pi से multiply करोगे तो 3 pi हो गया plus 1 हो गया तो यानि कि जो हमारा remainder आएगा वो कितना आएगा ये वाली value ही हमारा remainder है अगर वो आगे बोलता है कि pi की जगे पे value पुट करके answer भी further आगे solve करना है तो हम आगे भी solve कर देंगे बरना यही हमारा क्या है इसका answer हो गया उसी तरीके से second question में क्या बोला है कि 5 plus 2x से divide करना है इसको और remainder बताना है तो सबसे पहले क्या करेंगे 5 plus 2x को 0 के बराबर put करो यानि कि 2x बराबर कितना हो गया minus का 5 हो गया उदर जाके और x बराबर कितना आगया यहां से 2 उदर जाके divide में हो जाएगा तो minus 5 by 2 के उपर क्या करनी है हमें polynomial की value find करनी है वही हमारा क्या होगा remainder होगा तो देखो value find करते हैं इस polynomial की minus 5 by 2 पे तो minus 5 by 2 का cube हो गया plus 2 multiply minus 5 by 2 square होगा plus 3 multiply minus 5 by 2 और plus 1 होगा तो देखो minus 5 by 2 का cube करेंगे तो minus 5 को 3 बार multiply करो तो minus minus plus plus minus minus 5 को 5 से करेंगे 25 आएगा 25 आएगा और 25 को फिर 5 से करेंगे तो 125 आएगा उसे तरीके से 2 2 जा 4 4 जा 8 हो गया plus यहां minus 5 का square करेंगे minus minus plus होगा 5 को 5 से करेंगे तो 25 हो गया और divide by 4 हो गया इस 4 से यह 2 2 time डिवाइड हो जाएगा तो answer कितना आया इसका 25 by 2 आगया और यहां देखो plus का है और यह minus का हो गया 5 3 जा 3 5 जा 15 हो गया और divide by 2 plus 1 इन सबका LCM लेलो तो 8 LCM आ रहा है इनका तो देखो आगे solve करता है यह हो गया minus 125 प्लस यहां इसका वो करेंगे LCM लेंगे तो कितना आएगा मतलब divide करेंगे तो 4 time 4 को इससे multiply करेंगे तो 100 हो गया इसका इसके अंदर divide करेंगे तो 4 time divide होगा 4 को 15 से गुणा करेंगे तो 60 हाएगा 60 हाएगा इसका इसमें divide करेंगे 8 होगा 8 को 1 से multiply करेंगे 8 आगया अब देखो, माइनस 125 प्लस 100, तो यह कितना हो गया, माइनस 25 और माइनस 60, कितना हो गया, माइनस 85 हो गया, माइनस 85 के अंदर हमने कितना प्लस किया, 8 प्लस किया, तो यह कितना हो गया, माइनस 77 डिवाइड बाइ 8 हो गया, तो यही क्या है हमारा, आंसर हो जाएगा इसका, दे Question ये दियावा था 2 multiply minus 5 by 2 का square plus 3 multiply minus 5 by 2 minus 5 by 2 का square करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 25 divided by 4 हो गया और यहां कितना हो गया 2 से 2 कट जाएगा ये 4 से 2 divided हो जाएगा 2 आजाएगा ये भी सही है ये 4 time divide वा ये आएगा 100 आजाएगा और इसको इससे divide करेंगे 4 time फिर ये 60 आजाएगा और ये plus का 8 आजाएगा तो minus ये minus 25 हो गया और ये minus का 85 हो गया और plus गया तो minus 77 by 8 यही क्या है हमारा इस problem का answer अब देखो अगले वाले question को देखो solve करते हैं तो यहां क्या है जो A वाला time हो दूआ है इस polynomial की PC जीरो पर value find करनी है वहीं हमारा क्या होगा reminder होगा तो X व्याबर 0 पर value find करेंगे तो क्या आएगा ये भी 0 होगया ये भी 0 होगया ये भी 0 हो गया क्या आएगा 1 आएगा तो 1 ही हमारा क्या है remainder हो जाएगा तो इस चीज़ को भी note कर लीजिए फिर हम अगले वाले question को solve करते है देखो थार्ड हो गया फोर्थ पे आते हैं तो x minus 1 by 2 बराबर 0 put करोगे तो यहां से x बराबर कितना मिला 1 by 2 तो x बराबर 1 by 2 पे हमें क्या करना है इस polynomial की value find करना है वही हमारा क्या होगा remainder अतार successful होगा तो देखो यहां find कर देता हूँ तो p 1 by 2 बराबर क्या होगा 1 by 2 का cube plus 2 multiply 1 by 2 square plus 3 multiply 1 by 2 और plus 1 इसको आगे solve कर देता हूँ यहां देखो 1 by 2 का cube करोगे तो 1 by 8 आएगा यहां कितना हो जाएगा 2 multiply 1 by 4 हो गया plus 3 by 2 हो गया और plus 1 हो गया तो देखो यह कितना हो गया 1 by 2 1 by 2 और 3 by 2 यानि कि आधा plus 1,5 1 and half कितना हो गया 2 हो गया 2 plus 1 कितना होगा 3 हो जाएगा तो इसको अगर sum करेंगे आगे तो 1 by 8 plus 3 यह कितना हो जाएगा नीचे 1 लगाओ नीचे LCM 8 आ रहा है इसका तो आगया 1 और इसको इसको इसके डिवाइड करेंगे 8 टाइम होगा 8 को 3 से multiply करेंगे तो 24 आएगा तो हमारा answer कितना आगया 25 by 8 यही क्या है हमारा remainder होगा तो देख लो कुछ गलती तो नहीं हो यह ना 4 हो गया इससे divide हो गया तो 1 by 2 बच गया ठीक है प्लस 3 multiply 1 by 2 करेंगे 3 by 2 होगा last में plus 1 ही था ना हाँ ठीक है 1 by 2 करेंगे तो यहां कितना हो गया 1 by 2 प्लस 3 by 2 यह तो हो गया 2 और 2 plus 1 करेंगे तो 3 हो जाएगा और यहां जब LCM लेंगे 8 आएगा 8 का 8 में divide करेंगे 1 आएगा 1 को 1 से multiply करेंगे 1 आगया प्लस इसका इसमें divide करेंगे 8 टाइम होगा 8 3 जा 24 24 प्लस 1 कितना हो गया 25 by 8 हो गया तो यह क्या हो गया हमारा answer हो गया इसका answer क्या हो गया यह हो गया इन दोनों को भी note कर लीजे फिर next slide के उपर हम 5 तवाला question को solve कर दें अब हम इस 5 को X प्लस 1 से divide करने पर कितना remainder आएगा वो find करते हैं देखो 5 तवाला question क्या है तो सबसे पहले X प्लस 1 को किसके बराबर put करोगे 0 के बराबर put करोगे तो यहां से X प्लाबर कितना मिला माइनस का 1 मिल जाएगा क्योंकि प्लस का 1 अदर जाके माइनस का 1 हो गया अब हमें remainder find करना है तो क्या करना है इस polynomial की X प्लाबर माइनस 1 के उपर value find करोगे वही value क्या होगी हमारा remainder यानि की saysful होगा तो देखो माइनस 1 का cube plus 2 multiply minus 1 square plus 3 multiply minus 1 और plus 1 तो यहां देखो माइनस 1 का cube करोगे तो माइनस माइनस प्लस और plus माइनस माइनस और 1 को कितनी बार multiply करो 1 ही आएगा माइनस 1 का square करोगे तो क्या होगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और 1 को 1 से multiply करोगे तो 1 होगा और 1 को 2 से करोगे तो 2 होगया और यहां plus है और यह minus है तो minus होगया 3 को 1 से multiply करोगे 3 होगा plus 1 होगा तो देखो minus 1 और minus 3 तो minus 4 होगया और 2 plus 1 कितना होगया 3 होगया जब आगे solve करोगे तो कितना आएगा minus का 1 यहां हमारा जो remainder आया है वो कितना है minus 1 आया है तो इस question को भी note कर लीजे फिर हम अच्छे questions solve करते हैं इसके उपर अब हम इसके उपर कुछ अच्छे questions भी solve करके देखते हैं जिससे कि हमारे को अगर tough paper भी बनता है तो वो भी करना आ जाएगा तो देखो क्या बोला है यह तो हमने इस type of question तो कर लिया है लेकिन यह क्या है तोड़ा lengthy question है यह calculations जादा है इसलिए इस question को भी मैं क्या करवा रहा हूँ यह solve करवा रहा हूँ तो देखो जैसे fx एक polynomial दिया वाए 3x power 4 plus 2x power 3 minus x square by 3 minus x by 9 plus 2 by 27 इसको जिससे डिवाइड कर रहे हैं उसको 0 के बराबर put करो तो यहां से हमारे को x की value क्या मिली minus 2 by 3 हमें क्या करना है इस polynomial की minus 2 by 3 के उपर value find करनी है जो value आईगी minus 2 by 3 पे वही हमारा क्या होगा polynomial को इस polynomial को इससे divide करने पे इसको इसमें भाग दिने पर जो remainder यानि सेस्फल आएगा वह हमारा मिल जाएगा तो देखो हम क्या कर रहे है remainder r बराबर क्या होगा p minus 2 by 3 के उपर value find करेंगे इस polynomial की तो देखो क्या होगा 3 multiply minus 2 by 3 power 4 हो जाएगा इसको थोड़ा से उपर लिख देता हूँ देखो r बराबर क्या होगा 3 multiply minus 2 by 3 power 4 plus 2 multiply minus 2 by 3 power 3 plus sorry minus minus 2 by 3 square minus minus 2 by 3 और plus 2 by 27 तो ये slide पे नहीं आ रहा होगा तो मैं लिख देता हूँ देखो यहां तो आप आगे further solve करते हैं तो देखो 3 और नीचे 3 power 4 है तो 1 3 कर जाएगा नीचे कितने 3 बज जाएगे तो इन 3 बज जाएगे तो 3 की power 3 कितना हो गया 27 और उसी तरीके से minus 2 की power 4 करे तो minus minus plus plus minus minus और फिर से minus minus plus हो जाएगा और 2 की power 4 करेंगे तो कितना आएगा 16 आ गया फिर यहां देखो minus 2 की power 3 है और 3 की power 3 है तो 3 की power 3 तो नीचे कितना हो गया 27 हो गया और यहां देखो minus 2 की power 3 तो यह minus का 8 होगा minus 8 को 2 से multiply करेंगे तो यह कितना आएगा minus का 16 हो जाएगा उच्छी तरीके से minus 2 का square करेंगे 4 आएगा 3 का square करेंगे तो 9 हो जाएगा तो यह कितना आएगा minus 4 by 9 आगया और यह minus minus plus हो गया और 2 by 3 हो गया और last में plus का 2 by 27 ऐसे कैसे आ रहा है तो देखो, यह तो 0 होई गया अब इन 3 का LCM ले लेते हैं तो LCM कितना आएगा 27 आएगा इन 3 का LCM इस कैसे मैं डिवाइड करेंगे 3 ताइम 3 को minus 4 से multiply करेंगे minus 12 इसके हैसमें डिवाइड करेंगे 9 ताइम 9 को 2 से multiply करेंगे तो plus ब्लस का 18 इसका इसमें डिवाइड करेंगे 1 टाइम 1 को 2 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो 2 आ गया तो देखो ये दोनों तो solve करोगे आगे तो कितना आएगा कुछ गलती तो नहीं है न देख लो एक बार 3 है माइनस 2 का पावर करेंगे तो ये होगा माइनस 2 से माइनस 2 स्कार करोगे तो 4 बाई 9 होगा और ये माइनस माइनस प्लस 2 बाई 3 होगया और प्लस का 2 बाई 27 दियावा है हाँ यही है हमारे को देखते हैं आगे क्या आंसर आता है यह माइनस का ही होगा ना पहले माइनस का ही दिया वाले भाष पल प्लस का दिया था सही lang क Eastern का होगा यह ऋसका हो जाएगा प्लस का करetrा ले टो यह मैं एक बाल प्लसका लेका लेटा ओन देखो वना बात में गलट तो जाएगा थो हाँ सभी है हमारा यह तो देखो कितना अंसर आता है और यहां कितना है 27, 18 आया इसका इसमें डिवाइड करेंगे सभी है कुछ गलती हो रही है आई थिंक यहां देखो क्या गलती है एक बार वापस से देख लेते हैं इसको 3 की पावर 4 है तो यह कितना हो गया 1 3 से 1 3 कट गया यहां 3 था सही है 27, 3 3 जा 9, 9 3 जा 27 सही है माइनस 2 की पावर 4 करेंगे तो यह कितना हो जाएगा 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, 8 2 जा 16 सही है यह फिर माइनस 2 की पावर 3 करेंगे माइनस 8 और minus 8 को 2 से multiply करेंगे तो minus 16 और 3 की power 3 करेंगे तो 27 ये भी सही है फिर यहां क्या होगा minus minus plus हो जाए sorry minus minus plus तो नहीं होगा क्योंकि square है न sorry यहां देखो एक चीज़ मिस हो गई हमने x की जगे value put की है और यहां नीचे वाला 3 क्या हो गया बच गया यहां कितना होगा 1 upon 3 होगा और यहां कितना होगा 1 upon 9 होगा तो यह miss हो गया था देखो तो यह कितना होगा यह 4 हो गया और नीचे कितना होगा 27 हो गया तो देखो इसका तो कितना आएगा minus 2 का square करोगे 4 हो जाएगा 4 और 3 का square करोगे 9 और क्या होगा देखो 4 और नीचे 9 3 जा 27 हो गया उसी तरीके से यहां क्या होगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 2 को 1 से मल्टिप्लाइ करोगे 2 होगा और नीचे मल्टिप्लाइ करोगे तो देखो अब सही है हमारा आज़ी आएगा देखो यह इसका सब्सक्ति करेंगे लाइगा वह अगया मैंडस फॉर एक फिर यहां वर नाईगा फिर तुसे मल्टीप्लाइगे करेंगे टू आएगा मैंडस फॉर प्लस टू और प्लस टू यह आगे जीरो हो जाएगा solve करने पे तो हमारे को जो remainder मिलेगा वो कितना मिलेगा 0 मिलेगा तो ये चीज़ ध्यान रखना यहाँ थोड़ी से mistake हो गई तो उसको हमने cover कर लिया है सुदा लिया है तो ये भी क्या हो गया एक अच्छा question था ये भी आगे note कर लेना आप लोग इससे भी अच्छा question एक और दि x square minus 4x plus a leave the same remainder when divided by x minus 3 उसने क्या बोला है देखो कि अगर हम इस वाले polynomial को और इस वाले polynomial को x minus 3 से क्या करे डिवाइड करे तो दोनों से same remainder बचेगा यानि कि देखो यह हिंदी में भी लिखा है यदि भावपदो this and this को x minus 3 से विभाजित किया जाता है तो समान से इसबल पराप्त होता है तो हमें किसकी वैली बतानि एक कामान ग्याद करना है एक की वैलिव tv कन्ये मिलं करना है तो हमें पता है कि उसने खुद बोला है कि x minus 3 से इसको करना है और X बोल देता हूं A X cube plus 4 X square plus 3 X minus 4 और इसको मैं F X बोल देता हूं X square minus का 4 X plus A हमें क्या करना है एक GX polynomial है X minus 3 इससे क्या करना है दोनों को divide करना है और divide करने के बाद में दोनों का जो remainder आएगा वो remainder दोनों का same करना है और उसी के साथ हमारा A की value find हो जाएगी तो इसको क्या हो बोला है सबसे पहले X minus 3 को किसके बराबर put कर लो 0 यहां से X की value क्या मिले 3 यानि कि हमें क्या करना है इस polynomial की 3 के उपर value निकालनी है P3 आएगी वही हमारा polynomial का remainder हो गया R P वाले polynomial का उसी तरीके से यहां F3 की निकालना है X बराबर 3 पर इसकी value यह हमारा क्या हो जाएगा R F हो जाएगा remainder of F वाले polynomial का दोनों का बराबर put करना है और तो polynomial की X बराबर 3 पर value find करनी है तो देखो P3 जो की क्या होगा R P होगा R P का मतलब है P वाले polynomial का remainder तो कितना आएगा A multiply 3 cube plus 4 multiply 3 square plus 3 multiply 3 minus 4 तो कितना हो गया 3 का cube करोगे 27 आएगा 27 का आएगा 27 को A से multiply करोगे 27 है फिर 3 का square करोगे 9 9 4 जा 36 plus 3 3 जा 9 minus 4 तो यह कितना होगे 45 होगे 45 माइनस 4 करोगे तो 41 हो जाएगा तो इसका remainder कितना है 27 A plus 41 आजाएगा R P की value उसी तरीके से R remainder निकालने F का तो हमें क्या करना है F3 की value जो आई की वही क्या होगा हमारा remainder हो जाएगा FLA polynomial का तो वह कितना आएगा देखो 3 square माइनस 4 multiply 3 plus A तो यहां कितना होगा 3 square 9 9 माइनस करोगे 12 तो कितना आएगा माइनस का 3 plus A अब उसने खुद बोला है कि इन दोनों के remainder सेम मिलेंगे हमारी को यहनि हमें क्या करना है 27 A plus 41 को किसके बराबर करना माइनस 3 plus A के तो देखो A इदर आएगा तो किसका हो जाएगा माइनस का A हो जाएगा और यह उदर जाके किसका हो जाएगा 41 माइनस का हो जाएगा देखो कुछ गलती तो नहीं हुए ना एक बार देख लेते हैं वापस से question सही लिखा है ना हमने सही है यह बला ही है यह ही हान लिखा है ना तो 3 का क्यूब करोगे तो कितना आएगा 27 A आएगा सही है फिर यह 3 स्कॉर 9 9 4 जा 36 आएगा सही है 3 3 जा 9 आएगा ठीक है माइनस 4 इसका इसमें प्लस करेंगे 45 आएगा 45 माइनस 4 करेंगे 41 आएगा और 27 A 41 ठीक है यह भी फिर यहाँ इसकी value find करनी है तो हम क्या करेंगे 3 का square करेंगे तो 9 आएगा और 4 3 जा 12 आएगा 9 माइनस 3 करेंगे माइनस का 3 आएगा और प्लस का यह ऐसे कैसे चल रहा है ठीक है यह भी आप इसके बाद में क्या करना है हमें दोनों को बराबर करना है तो यहाँ देखो कुछ कलती तो नहीं है न एक बार देख लेते हैं कहीं कलत आए फिरांसर तो देखो यह माइनस का इदर आ गया और यह 41 उदर जाके माइनस का प्लस का हो जाएगा तो यह माइनस 44 हो गया और यह 26 A हो गया तो A की वेल्यू क्या हो गया माइनस 44 डिवाइड बाइ 26 22 डिवाइड बाइ 13 आगे भी सोल हो रहा है क्या तो देखो A की वेल्यू कितनी आई हमारे माइनस 22 अपोन 13 तो एक बार आप लोग सोल करके देख ले ना I think यहीं आंसर आना चाहिए 4 दियावा है और यह दियावा है तो इसको एक बार नोट कर लीजिए कोई भी प्रोब्लम आई है तो मैं देखता हूं देखो यही है कोई भी प्रोब्लम नहीं है वो actual में क्या था question मैंने इस question के according तो इसका answer यह आएगा औरीजिनल जो question था वो क्या था यहां पर X की पावर 3 थी तो उसके according इसका कुछ और आंसर आ रहा है इसलिए मुझे लगा कि कहीं गलत नहीं हो जाए तो यह इस question के according क्या है इसका यही आंसर होगा यहीं नोट कर लीजिए फिर आगे question solve करते है इसके उपर दो और अच्छे question solve करते हैं इसी के साथ फिर हमारा यह lecture खतम हो जाएगा तो देखो क्या बोला है मैंने हिंदी में नहीं लिखा है मैं समझा देता हूं इसको आप लोग अगर हिंदी मीडियम से हो तो इसको अपनी लेंग्वेज में लिख लेना वह तासाल लेंग्वेज में लिखा है समझ इसको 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 इससे डिवाइड किया जाता है तो आरटू रिमेंडर आता है सेसफल आता है इसके अलावा उसने एक चीज़ और बोली है कि टू आरटू प्लस आरटू यहां वेल्यों कितनी है सीकसे तो हमें एक एक इन्द करनी है तो यह जो एधन इसकी हमारे को जैद करनी है तो सबसे पहले उसने जो बोला चरब करना करते उसने क्या बोला है कि बीए कि इसको ब्राबर 1.0 introduction अब PX बोल दो तो इसकी value find करेंगे तो वो कितनी आईगी R1 आईगी उसने बुला है कि remainder कितना आएगा R1 आएगा उसी तरीके चे जब इसको solve करेंगे तो X-2 बराबर 0 तो यहां से X बराबर 2 आएगा इसको मान लो कि इस वाले polynomial को हमने बोल दिया FX और यह polynomial क्या है PX है तो हमें क्या करना है F2 की value निकालनी है sorry हाँ F2 की value निकालनी है वो कितनी आनी चीए R2 के बराबर आनी चीए तो सबसे पहले तो हम R1 और R2 की value निकालते हैं और फिर जो भी R1 और R2 की value आएगी वह वेल्यू यहां पूट करेंगे तो हमारे को किसकी वेल्यू मिल जाएगी एक ही वेल्यू मिल जाएगी तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं देखो यह वाला तो फर्स्ट वाले को हमने इसको किससे डिवाइट करना था इससे तो देखो यानि की P-1 निकालते हैं तो कितन आएगा यह आरवन के बराबर आएगा पहले वाले के रिमेंडर के बराबर तो कितना होगा माइनस वन की पावर 3 हो जाएगा मैं इसको मिटा देता हूं देखो जो भी काम की चीज है वो मैं लिख देता हूं यहां केवल कन्फ्यूज हो जाओगे वरना यह क्या लिखवा है तो देखो हमें क्या करना है इसको इससे डिवाइड करना था और इस वाले पोलिनोमियल को इससे डिवाइड करना था और रिमेंडर आरवन आरटू मिलेगा हमें रिमेंडर थ्योरम पता है रिमेंडर थ्योरम से जो आरव क्या होगा सेस्फल होगा तो देखो P-1 निकालते हैं तो कितना आएगा ध्यान से देखो यहां value put करते हैं-1 की power 3 plus 2 multiply minus 1 square minus 5 a multiply minus a और minus 7 तो देखो यहां कितना होगा minus 1 का cube करोगे तो minus का 1 आएगा क्योंकि minus minus plus और plus minus minus और 1 को कितनी बार भी multiply करो कितना आता है वन आता है फिर minus 1 का square करोगे प्लस का 1 plus 1 को 2 से multiply करोगे plus का 2 देखो minus minus plus होगया 5 को यह से multiply करोगे 5 और minus 7 तो देखो minus 1 और minus 7 कितना होगया minus 8 प्लस 2 करोगे तो minus 6 plus 5 a तो यह तो मिला हमारे को R1 उसी तरीके से हम क्या निकालेंगे R2 की भी value निकाल लेते हैं तो R2 कितना आएगा इस polynomial की value निकालनी है किसके उपर x बराबर 2 के उपर जो value आईगी वही क्या होगी हमारे इस polynomial का remainder होगा तो वो R2 बोला हुआ है तो P2 निकालते हैं हम तो P2 कितना आएगा देखो यह value पुट करते है 2 का cube plus a multiply 2 square minus 12 multiply 2 plus 6 होगा तो 2 का cube करोगे तो 8 होगा 2 का square करोगे तो कितना होगा 4 होगा 4 को a से multiply करेंगे 4 a होगया और 12 to 24 plus 6 तो 8 होचे कितना होगया 14 होगया 14 minus 24 करोगे तो यह कितना आजाएगा minus का 10 आजाएगा तो यह कितना आगया R2 की value कितने आगी minus 4 a minus 10 आगी और उसने खुद बोला है कि 2R1 प्लस R2 कितना भी आवा है 6 तो हम values put कर लेते हैं R1 की value कितनी आई थी –6 प्लस 5 है तो –6 प्लस 5A और यहां कितनी हो जाई कि इसकी value R2 की value कितनी आई है 4A-10 तो यह कितनी हो गई 4A-10 यह किसके बराबर होना चाहिए 6 के बराबर यह 2 अंदर दोनों से multiply होगा तो यह कितना हो गया –12 प्लस 10A प्लस 4A और –10 बराबर 6 –12 और –10 कितना होगा –22 उधर जाके प्लस का 22 हो जाएगा तो 6 प्लस 22 और इधर कितना हो गया 14A हो गया तो यह हो गया 28 हो गया तो यहां से A की वेल्यू कितनी मिलेगी वो यहां निकाल देता हूँ है 28 डिवाइड बाइ 14 यानि कि 2 तो A की वेल्यू हमारे को कितनी मिल गई 2 मिल गई तो इसको भी note कर लीजिए फिर मैं नीचे वाले question को यहां solve कर दूँगा तो अब हम इसका solution करते है तो देखो क्या है उसने क्या बोला है कि इफ यदी fx बराबर x पावर 4 माइनस 2x q प्लस 3x स्कार माइनस ax प्लस b यह जब polynomial एक भावपद है such that इस तरीके का कि when it is divided by x माइनस 1 and x प्लस 1 कि यानि कि इस polynomial को जब x माइनस 1 से और x प्लस 1 से divide किया जाता है तो the reminders यानि कि जो sales file है वो क्या हैंगे 5 and 19 respectively इसका मतलब क्या है समझू कि जब इस polynomial को x माइनस 1 से divide किया जाता है तो 5 remainder आप है और जब इस polynomial को x प्लस 1 से divide किया जाता है तो 19 यानि 19 के आता है sales file आप है तो हमें ये बताना है कि जब इस polynomial को x-2 से divide किया जाएगा तो कितना remainder आएगा तो देखो हम अगर हमारे पास normal polynomial होता fx a और b नहीं होता तो हम क्या करते हैं x-2 को 0 के बराबर put करते हैं यहां से x की value 2 निकल के आती और हम क्या कर लेते हैं f2 कोई जो value निकालते हैं वही क्या होता इस वाले polynomial को इससे divide करने पर remainder आता तो अब अब सबसे पहले हमारे को क्या करना है द्यान से समझो हमें केवल normal यह बहुत आसान f2 निकालना सबसे मुश्किल काम क्या है यहां पर सबसे पहले तो a or b की value निकालेंगे और a or b की value निकालने के बाद में हमारे को क्या होगा एक हमारा पूरा proper fx मिल जाएगा जिसमें a or b भी हमारे को पता होंगे, उसके बांद में हमें क्या करना है, इस वाले polynomial को जब इस से डिवाइड करना है तो F2 की value निकालनी है, वही क्या होगा हमारा, remainder होगा जिसे R3 मानलो, कि इसको हम जब इससे divide करेंगे, तो कितना आएगा? R3 आएगा, तो वो remainder F2 की value निकालनी है बस two की value निकालनी के लिए हमें a और b पहले से पता करने तो उसने क्या बोला है देखो इस fx को हम किस से डिवाइड करें जब x-1 से इसका मतलब zero put करो तो x बराबर 1 तो जब हम इस polynomial की value 1 रखेंगे तो हमें कितना मिलेगा remainder कुछ ने बोला है 5 मिलेगा उसी तरीके से जब x plus 1 को zero के बराबर put करोगे तो कितना आएगा x की value minus 1 यानि कि अगर हम इस polynomial की value minus 1 पे निकाल ले कि वही तो remainder होता है remainder निकालने के लिए हम remainder theorem को यूज करनें बार बार तो वो कितना आएगा 19 आएगा तो हमें कुछ भी नहीं करना है इस question में क्या करना है f1 बराबर 5 करना है और f minus 1 बराबर 19 करना है यहां से 2 equations मिलेगी उनको solve करके a और b की value निकालने है फिर इसको fx बनाना है fx proper fx निकालना है उसके बाब में f2 निकालना है लेकिन समझना आप लोगों को पड़ेगा क्या बोला है कि इसको इससे divide किया तो इतना बचा तो हमने divide कर लिया यह यह remainder आएगा ठीक है फिर इसको इससे divide करेंगे तो remainder इतना है तो वह वाले condition लगा कि हमने इसका remainder यहां निकालना है अब f1 find करते हैं सबसे पहले तो देखो इसके अंदर value find करो put करो कितना आएगा 1 power 4 minus 2 multiply 1 3 plus 3 multiply 1 square और minus 4 multiply 1 plus b यह होगा तो देखो इसकी value कितनी आनीचे 5 तो 1 की power 4 कितनी भी हो तो 4 है यहां पे तो 1 ही आएगा 1 की power 3 यह भी बनाएगा minus 2 plus 3 minus a plus b बराबर 5 तो यहां क्या बना देखो 3 और 4 4 minus 2 करें गे तो कितना आएगा 2 आ गया और 2 दर जाके minus 2 जायगा तो minus 2 जायगा तो 5 minus 2 कर गया तो 3 तीन होंगा में प्रॉपल लिखी देता हूं गहां यह कितना हो गया for minus 2 हो गया और 2 दर पर value find करें तो क्या होगा minus 1 की power 4 minus 2 multiply minus 1 की power 3 plus 3 multiply minus 1 square minus a multiply minus 1 और plus b ये कितना होना चीए 19 होना चीए क्यों कि उसने बोला है कि remainder कितना आएगा 19 आएगा तो minus 1 की power even है तो 1 आएगा minus 1 की power odd है तो minus 1 आएगा और minus minus plus का 2 हो गया minus 1 की power फिर से even यानी sum है तो 1 आएगा और 1 को 3 से multiply करेंगे 3 आएगा और minus minus plus का a और plus का b बरावर कितना हो गया 19 हो गया तो ये देखो जोड़ों के तो कितना आ रहा है 3 और 3 6 6 उदर जाके minus का 6 हो जाएगा तो 19 में से 6 गया तो 13 बचा ये हमारी equation number second है अब हम क्या करते है जो equation है यानी जो sumi करण 1 है उसके अंदर 2 जोड़ देते हैं तो क्या होगा देखो minus a plus b बरावर 3 दिया हो है और minus a plus b बरावर कितना दिया हो है 13 a plus b बरावर 13 दिया हो है a और ये जोड़ेगे तो left hand side में left hand side को जोड़ना है right hand side में right hand side को जोड़ना है minus a plus a 0 हो गया और b b कितना हो गया 2b बरावर 16 तो यहां से b की value कितनी मिल गई 16 और ये 2 इदा डिवाइड में आ जाएगा तो b की value कितनी मिल गई 8 मिल गई हमारे को उसी तरीके से b की value यहां put करोगे तो b उदर जाके minus का हो जाएगा तो a की value कितनी मिल जाएगी हमारे को 13 minus 8 बरावर 5 तो a की value भी हमने निकाल ली वो कितनी आ रही है 5 निकल के आ रही है तो अब हमारा जो fx है वो कितना बन जाएगा वो मैं यहां लिख देता हूँ देखो तो अब हमारे पास जो fx है वो कितना हो गया x power 4 minus 2x cube plus 3x square minus a कितना है 5 तो 5x हो गया और plus b कितना है 8 तो plus 8 हो गया यह हमारा fx मिल गया अब हमें क्या करना है इस fx को किस से divide करना x minus 2 से तो remainder बता है तो x ब्राबर कितना है 2 आया अब इस 2 की value निकाल लो x ब्राबर 2 के उपर इस polynomial की जो value आईगी वही क्या होगा हमारा remainder अतार successful होगा तो वो value मैं यहां निकाल देता हूँ f2 ब्राबर अब ध्यान रखना हमारा polynomial यह है क्योंकि a और b की values हमने निकाल ली है तो यहां value put करते हैं देखो 2 के लिए 2 power 4 minus 2 multiplied 2 cube plus 3 multiplied 2 square minus 5 multiplied 2 plus 8 होगा तो 2 power 4 करोगे तो 16 आएगा 2 power 3 कितना होता है 8 8 टू जा 16 होगया और 2 टू जा 4 4 टू जा 12 और यह कितना होगया minus का 10 होगया 5 टू जा और plus 8 तो देखो यह तो 0 होगया 8 और 12 और 8 कितना होगया 20 20 minus 10 करेंगे तो 10 यानि कि F2 की value कितनी आई यानि कि इसको जब हम इसने divide करेंगे तो जो remainder मिलेगा वो कितना मिलेगा हमारे को 10 मिलेगा तो इस question को भी note कली यह बहुत अच्छा question है I hope आप लोगों को आज का lecture समझ में आया होगा सबसे पहले हमने remainder theorem को पढ़ा उसके उपर बहुत अच्छे questions किये next lecture में हम factor theorem को cover करेंगे factor theorem से related ऐसे ही अच्छे questions solve करेंगे अगर आप लोगों ने पहले ये आप 7th lecture देख रहे हो आप लोगों के सारे doubts को क्या कर सकूं cover कर सकूं और इस वीडियो को जादा से जादा share करना चैनल को subscribe जरू करना वीडियो को like करना और thank you क्वा कर दो